हाय एवरीवन, आज की रेसिपी में Hyderabadi traditional famous recipe khare Sutriyan को बनाते हैं। इस बिरयानी हलीम को टक्कर देने वाली इजी मज़ेदार इस Sutriyan को बनाने के लिए हमने लिया है 250 ग्राम्स वाइट चपाती बनाने वाला गेहूँ के आटे को लिया है। आप चाहे तो इसमें हाफ क्वांटिटी गेहूँ का आटा और हाफ क्वांटिटी मैदा आटा डाल सकते हैं और मैदा आटे से बना सकते हैं। और इसके अंदर हेल्थ पर्पस है तो गेहूँ के आटे से ही बना सकते हैं। और इसके अंदर टेस्ट के हिसाब से नमक डाल लीजिएगा और थोड़ा सा तेल डाल लीजिएगा। इस Sutriyan को स्टोर करने का है तो तेल मत डाल लीजिएगा। स्टोर करने बिना साथ ही बनाने का तो थोड़ा सा तेल डाल के इसको तेल को अच्छी तरह मिक्स कर लेके आटे में थोड़ा थोड़ा पानी डाल लेते हुए पूरी का डो जैसा टाइट डो बना लेना है। डो बनाने के बाद इसको टेन या फिफ्टीन मिनट रेस्ट पे रख दीजिएगा। सॉफ्ट बनेगा आटा, बेलने में आसान लगेगा रेस्ट पे रहने से। फिफ्टीन मिनट बाद इस आटे को काट लेके पेड़े बना लीजिएगा। अब छः भी पेड़े बना सकते हैं। हमने पांच बना लिया है, बड़े बड़े है साइज़ में है। छः बना के आपको आसान जैसा लगा वैसा छोटे या बड़े पेड़े बना के इनको रोटी जैसा तीन बेल लेना है। जितना तिल बेल लेंगे उतना अच्छे लगते हैं Sutriyan. और इसको सूखे का और इसको सूखा आटा लगा के हम बेल लेते हैं। और इस Sutriyan को बना के स्टोर भी कर सकते हैं सुखा के। इसको ऐसा बेल लेने के बाद हमने सारे इनको ऐसे ही बेल लेना है। तीन हमारा हाथ भी ट्रांसफ़र होता है, आप देख सकते हैं। और इसका साइज़ भी देख सकते हैं, प्लेट करते बड़े हैं। और इसको ऐसा बेल लेने के बाद हम इसको हवे के लिए छोड़ देंगे तीन घंटे तक। ऐसा क्लाथ डाल लेके आपको जहाँ कंफर्ट लगे वहाँ छोड़ दीजिएगा। डाइनिंग टेबल पे जहाँ भी छोड़ने के बाद तीन घंटे बाद ऐसा थोड़े से सॉफ्ट बनते हैं। ये ऐसा थोड़ा सा सॉफ्ट बनने के बाद इसको कट कर लीजिएगा। ज़्यादा कड़क मत करिएगा, ज़्यादा देर छोड़ने से कड़क बन जाते हैं और टूट जाते हैं, अच्छे शेप में कट नहीं होंगे। ऐसा बनने के बाद इनको अपनी कंची कितने कट कर सकती है उतने पापड़ को इसको लेके कट कर लीजिएगा।
स्टोर करने के है तो इसमें तेल मत डाल लीजिएगा, आटे में थोड़ा सा स्मेल आते हैं। बस थोड़ा नमक डाल लेके आटा गूंद लेके इस तरह से कट कर लेके स्टोर कर लेके रख ले सकते हैं। Sutriyan खाने दिल बोले सारा इसको इजी से झटपट बना सकते हैं। हम इसको लंबे लंबे शेप में कट कर लेते हैं। आप जिसकी मर्ज़ी शेप में चाहे वो ऐसा कट कर ले सकते हैं। लंबे शेप में है तो ये खाने वक्त तो स्पून में आसानी से आ जाते हैं। ऐसे ही सारे पापड़ को कट कर लीजिएगा। इसको स्टोर भी कर सकते हैं, थोड़ी देर हवे के रख देके फिर से, या पकाने के लिए भी ये साथ ही रेडी है ये। और दो तरीक़ा भी Sutriyan को बनाने का दिखाते हैं। इसके लिए बोल में पानी डाल लिया है एक गिलास तक, ऐसा चौड़ा बोल लीजिएगा। ये, ये तरीक़ा बनाने से Sutriyan चिपचिपाहट कम रहते हैं पक खाते वक्त। और इसको बनाने के लिए हमने जाली की छन्नी लिया है स्टीमर को। अब ऐसे ही चावल की जाली की छन्नी को भी ले सकते हैं या स्टीमर में भी बना सकते हैं। हमने स्टीमर में बना के दिखाते हैं। इस स्टीमर में बेली हुई इस चपाती को रख लेना है और इसको रख लेने के बाद इस तरह से हम हमने जाली के साइज बना लिया है चपाती को। और इस पानी उबलने के बाद स्टीमर को चपाती रखे हुए स्टीमर को रख के थोड़ी देर थर्टी सेकेंड तक इसको छोड़ देना है। थर्टी सेकेंड के बाद ये स्टीम हो जाएगी चपाती, आसानी से बन जाएंगे पापड़ भी। ऐसा स्टीम होने के बाद इन सारे पापड़ को ऐसा कट कर लीजिएगा। इस तरह से बनाने से चिपट चिपाहट कम है कि नूडल जैसा टेस्ट लाएंगे। इसको बनाने में भी मज़ा आएगा, स्टोर भी कर सकते हैं। अब हम पहले तरीके वाले Sutriyan से Sutriyan बना के दिखाते हैं। और इसके अंदर बनाने के लिए हमने कुकर लिया है। कुकर में बड़े चम्मच तक तेल डाल लिया है। तेल हीट होने के बाद एक बड़ी साइज़ प्याज को लंबे लंबे कट करके डाल लिया है। इस प्याज को पिंकिश कलर आने तक भून लेना है। पिंकिश कलर आने के बाद इसके अंदर हम एक तेज़ पत्ता को डाल लेते हैं और दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट को डाल लेते हैं। इस अदरक लहसुन पेस्ट को कच्ची बास जाने तक भून लेना है। एक मिनट तक भून लेने के बाद हम इसके अंदर अदरक लहसुन मसाला पेस्ट अच्छा भुने जाने के लिए एक चम्मच तक नमक डाल लिया है और पाव चम्मच हल्दी एक चम्मच तक लाल मसाला डाल लेना है। इस मसालों का ऑयल में थोड़ा सा भून लीजिएगा, लो फ्लेम में रख के। ऐसा कर लेने से सुतरियों में कलर अच्छा आता है। और इसके अंदर तीन टमाटर के प्यूरी को बना लिया है, उस टमाटर को भी डाल लेते हैं। टमाटर को प्यूरी करके डाल लेने से सुतरियों में खाने में डिस्टर्ब नहीं रहेगा, अच्छा मज़े लेके खाएंगे। टमाटर के पीस को डिस्टर्ब किए बिना खाली मज़ा ले सकते हैं सुतरे। और इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल लिया है, जार में डाल के इस टमाटर के पेस्ट को थोड़ी देर लिए पकने छोड़ देंगे। इस जब तक इसमें हम दालचीनी, लौंग, इलायची का पाउडर बना लेंगे। और टमाटर पेस्ट पके तक देखिए हमने बना लिया है। और इस मसाले का पाउडर को भी डाल लेते हैं और इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर लेने के बाद इसके अंदर हम एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्ची पाउडर डाल लिया है। इन मसालों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और ऑयल ऊपर आने तक इस पेस्ट को पका लेने के बाद इसके अंदर हम हाफ किलो मटन को डाल लेते हैं। हड्डी वाला मटन डाल लीजिएगा, मटन से मज़े रहते हैं Sutriyan. इसको चिकन से भी बना सकते हैं। और इसके अंदर हम चार हरी मिर्च, थोड़ा सा पुदीना और थोड़ा सा हरा धनिया पत्ता को भी डाल लिया है चॉप करके। इन सारों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे इन मसालों में मटन से साथ मिक्स कर लेने के बाद इसके अंदर फिफ्टी एम एल तक दही डाल लेते हैं, ज़्यादा भी डाल ले सकते हैं दही को। और ये मीठा दही है, इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। मिक्स कर लेने के बाद इसके अंदर लीड रख के थोड़ी देर मटन गलने तक पका लेंगे। कुकर में है तो मटन जल्दी गल जाएगा। पीस पूरा अच्छा गलने के बाद देखिए फ्लेम ऑफ कर दिया है हमने। और इसके अंदर पानी डाल लेना है। हमने तीन पौ लीटर तक पानी डाल लिया है। और इसके अंदर पानी डाल लेने के बाद नमक को चख के देख के डाल लीजिएगा। हमने फिर से एक चम्मच तक नमक डाल लेते हैं और इसके अंदर आधा नींबू का रस को डाल लेते हैं। बड़ा साइज़ नींबू है ये, उसमें लिए हमने आधा डाल लिया है। अब खटास के पकड़ कर डाल लीजिएगा। और हमने पहले दफ़ा बनाए हुए तरीके के Sutriyan को यूज़ करते हैं और इस Sutriyan से हम बना के दिखाते हैं। दो में दफ़ा के Sutriyan को फिर से हम बना के दिखाएंगे। और इसको गोश्त यूज़ किए बिना भी पका सकते हैं इस Sutriyan को, वो भी कभी शेयर करेंगे हम। इसके अंदर Sutriyan डाल लेने के बाद आधी प्याज को हमने ब्राउन करके डाल लिया है। Sutriyan पका के खाते हैं तो थोड़ा ढंग के बना के खाएंगे। ये Sutriyan एक टाइम चखने से बार बार इसका लत लग जाएगा, उतने मज़ेदार रहेंगे। इस तरह से Sutriyan को डाल के थोड़ा मिला लेके टेन मिनट तक इसको लो फ्लेम में रख लिया है। ऐसा टेन मिनट के बाद देखिए Sutriyan बन गए हैं। हमने बनाए हुए दो तरीक़ों से Sutriyan बनाने से वो दो तरीके भी अच्छे रहेंगे, चिपक चिपाहट कम रहेंगे। देखिए Sutriyan को चेक कर लीजिएगा, ऐसा टेन मिनट के बाद टूटना चाहिए ऐसा नूडल जैसा, और इसका ढीलापन शेरवे का ऐसा ही रहना चाहिए जब भी टेस्ट रहते हैं। और हम इसको डिश आउट भी कर लेते हैं। इसके टेस्ट तो हलीम को बिरयानी को टक्कर देगा, इसकी लत लग जाएगी। इसे डिनर पे और हफ्ते में एक दफ़ा नाश्ते में शामिल कर लीजिएगा। इसको खाते ही जाएंगे तो मज़ेदार रहेंगे। Sutriyan को खाते वक्त नींबू रस के साथ ब्राउन अनियन के साथ सर्व कीजिएगा। इस Sutriyan को रोटी के से भी बना सकते हैं और हमें बनाए हुए दो तरीके से बनाने से भी मज़ेदार रहेंगे। Sutriyan इस चिकन से, खीमा से, मटन से भी बना सकते हैं। मटन से ज़्यादा मज़े रहेंगे Sutriyan और बिना गोश्त डाले भी बना सकते हैं। ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you for watching this video.